Kkusum Actress Rucha Gujrathi के घर कोरोना संक्रमण आउटब्रेक के बीच खुशियों ने दस्तक दी है। आपको बता दें, रुचा ने हाल ही में एक प्यारी सी बेटी को जन्म दिया। इस बात की जानकारी रुचा के पति विशाल जायसवाल ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट के माध्यम से दी है। विशाल ने बेटी के नन्हे हाथों को पकड़े हुए एक तस्वीर शेयर की और अपनी खुशी का इजहार करते हुए लिखा, एक बच्ची के साथ धन्य, सपने सच हो गए। विशाल ने बताया कि माँ और बच्ची दोनों पूरी तरह से स्वस्थ हैं। रुचा गुजराती, कुसुम, भाभी और गंगा जैसे कई टीवी शोज में काम कर चुकी है। रुचा ने अपनी प्रेगनेंसी के हर फेज को खुलकर एंजॉय किया और इस दौरान उन्होंने प्रेगनेंसी फोटोशूट भी करवाया था, जिसकी कई सारी तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं। लॉकडाउन और कोरोना संक्रमण के कारण रुचा और विशाल दोनों ही बच्चे के जन्म को लेकर काफी चिंतित थे। हालांकि सब कुशल रहा और 14 जुलाई को ही रुचा ने एक प्यारी सी बेटी को जन्म दिया। स्पॉट बॉय की रिपोर्ट्स के मुताबिक रुचा ने अपनी खुशी जाहिर करते हुए कहा, मन के किसी कोने में मैं लगातार परेशान थी। महाराष्ट्र में जैसे हालत है, ऐसे में हर दिन मुश्किल लग रहा था, लेकिन हम हर संभव कोशिश कर रहे थे। हाथ धोने से लेकर सैनिटाइजेशन के सारे उपाय कर रहे थे। रुचा ने बताया कि कोरोना महामारी के कारण उन्हें अपना बेबी शॉवर भी कैंसिल करना पड़ा। रुचा बताती है, हमने बेबी शॉवर प्लान कर लिया था, यहाँ तक कि सारी बुकिंग्स और सारे पेमेंट्स भी कर चुके थे। हमने मेहमानों के लिए रिटर्न गिफ्ट भी खरीद लिए थे, लेकिन कोरोना संक्रमण के कारण हमें सारे आयोजन कैंसिल करने पड़े। रुचा और विशाल बताते हैं कि बेटी को देखकर उनकी सारी परेशानियां दूर हो गई और अब जब संक्रमण का दौर खत्म हो जाएगा तब ग्रैंड सेलिब्रेशन होगा। रुचा कहती है, बीते दिनों उनकी और विशाल की बस यही कामना थी कि बच्चा स्वस्थ पैदा हो। आपको बता दें, रुचा ने 12 दिसंबर 2016 को विशाल जायसवाल से शादी की थी। रुचा की पहली शादी बिजनेसमैन मितुल सांघवी से हुई थी, लेकिन शादी के 3 साल बाद दोनों का तलाक हो गया। रुचा इस समय विशाल के साथ हैप्पी मैरिड लाइफ एंजॉय कर रही है। हम रुचा और विशाल को बेटी के जन्म की ढेर सारी शुभकामनाएं देते हैं। और भी लेटेस्ट वीडियोस के लिए लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें gajab khabre.